अगर आप देखिएगा कि छोटा Octagon और बड़े Octagon में fight में क्या डिफरेंस होता है, तो अगर ग्राउंड पे fight नहीं जाएगी तो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाते हैं फाइटर, क्योंकि पहला बात आपको फ़ायदा ये बता दें कि आपको फिनिशेस ज़्यादा मिलेंगे छोटा Octagon की वजह से, क्योंकि फिनिशेस ज़्यादा मिलेंगे भाई, और डिसीजन बहुत कम जाएगा फाइट्स में, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर करने को नहीं रहेगा। तो अगर कोई आदमी पंच थ्रो करेगा या लेग थ्रो करेगा तो सामने वाले को उतना ज़्यादा डिफेंड नहीं करना पड़ेगा, तुरंत इस कॉर्नर से इस कॉर्नर में उतना ज़्यादा, पिछले वाले बड़े Octagon में 25 फीट रहता है और इसमें 20 फीट है, तो 5 फीट का डिफरेंस है। और लैटरली मूव करते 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 फाइटर्स बहुत जल्दी थक जाते हैं। फॉरवर्ड और बैकवर्ड तो आदमी ज़्यादातर, फॉरवर्ड तो हम लोग बहुत कम, सबसे कम थकते हैं, और उसके बाद से फिर बैकवर्ड पे थकना जल्दी ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाते हैं, क्योंकि ये नेचुरल वो मूवमेंट नहीं है ह्यूमन का। फाइटर्स भले वो अपने चाइल्डहुड से उसको प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन तब भी लैटरली उतना ज़्यादा कोई नहीं चला होगा जितना फॉरवर्ड मूविंग अपनी ज़िंदगी में चला होगा। और वो सब मसल एक तरीके से मसल मेमोरी में आ जाता है कि अगर पैर उठेगा तो it's going, मतलब फॉरवर्ड जाएगा। तो लैटरल मूवमेंट में आदमी बहुत जल्दी थक जाता है। आप देखिए टेनिस, टेनिस कितना ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाता है आदमी, मतलब अगर 20-25 बॉल की रैली हो गई तो उसके बाद से, क्योंकि टेनिस इज़ मतलब 80% लैटरली मूव करना पड़ता है प्लेयर्स को। और प्रैक्टिस करने के बाद भी मैंने आपको बताया कि फॉरवर्ड हम लोग कम थकेंगे। रनिंग भी आप देखिए अगर कोई प्रैक्टिस करता है तो ज़्यादा फॉरवर्ड ही करता है। तो इस वजह से लैटरली मूव करेगा कोई आदमी Octagon में तो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएगा, और उसके बाद से उसको सरकमफेरेंस भी बहुत ज़्यादा कम रहेगा Octagon का। तो इस वजह से एक तरीके से आपको नॉजिएटेड बहुत ज़्यादा महसूस करने लगते हैं फाइटर। और ऐसा बहुत बार हो चुका है चैंपियन, हमको याद नहीं है कौन फाइटर, लेकिन 5-6 साल पहले एक बार एक फाइटर ने कंप्लेन भी किया था, क्योंकि उसको पता नहीं था कि ये fight पहले, अब जैसे कि आप सोचिए कि आप चलने वाले हैं, आप कोई काम कुछ करने वाले हैं, अगर आप बाइसेप्स बाइसेप्स कर्ल करने वाले हैं तो बेसिकली सबसे पहले आप ये वाला ये वाला मूवमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो उसी तरीके से फाइटर ने सोचा कि ये पूछने की क्या बात है कि Octagon का साइज़ कितना बड़ा होगा, जो Octagon का साइज़ रहता है वही रहेगा, नॉर्मल साइज़ रहेगा। लेकिन वो वाले चैंपियनशिप fight में छोटे Octagon में हो गई थी और ufc ने बताया नहीं था। तो वो फाइटर बहुत दिन से उस चैंपियन, वो उसके ज़िंदगी में एक ही चैंपियनशिप fight उसने खेली, तो वो अभी तक कंप्लेन कर रहा है कि मतलब हमको पता ही नहीं था कि वो शॉर्ट Octagon में था। तो कंडीशनिंग भी थोड़ी ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है फाइटर को तैयार करने के लिए, मतलब शॉर्ट Octagon, छोटा Octagon और बड़ा Octagon में। तो ये जो एपेक्स में जितनी fight होने वाली है, तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जिसकी ज़्यादा कंडीशनिंग अच्छी होगी वो fight जीतेगा, और जिसके पास नॉकआउट पावर है वो तो हमेशा, मतलब जैसे कि बात चल रही थी फ्रांसिस ओगानो और जॉन जोन्स के fight के बारे में, उसके fight के बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो में जो बताना था बता दिया कि it's like a very big deal, छोटा Octagon और बड़ा Octagon.